नमस्कार, मैं आस्था कुकरेजा एक बार फिर आप सभी का आपके अपने मंच padhlo india में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी तक बच्चों हम लोग जो है हमारी जितनी भी कविताएं पढ़ चुके हैं, उम्मीद करती हूँ कि आप वो सारी की सारी कविताएं घर पे बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे और आप उनके सभी प्रश्नों के उत्तर जो है वो आराम से दे पा रहे होंगे। तो इसी के साथ आज हम लोग अपनी अगली कविता शुरू करेंगे जिसका शीर्षक रहेगा सत्य। जो हमारी सत्य कविता है वो वो भी विष्णु खरे जी की कविता है। कल हमने विष्णु खरे जी का जीवन परिचय पढ़ा था, आज हम लोग उनका जो जीवन परिचय है वो हम पढ़ चुके हैं, तो हम उनकी जो अगली कविता है सत्य, हम उसके बारे में जानेंगे। सत्य जो कविता है ये वास्तव में सत्य की खोज पर आधारित है कि हम जो है हर बार जो सच है उससे पीछे भागते हैं, या जो हम ये होता है कि सच का कई बार सामना करना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो इस कविता के आधार पर ये बताया जाता है कि जो सत्य है वो हमारे आसपास ही होता है, लेकिन बस हमें उसको ढूंढना होता है और हमें उससे भागना नहीं होता, हमें बस उसका सामना करके अपने आप को जो है ऊंचा उठाना होता है। तो इस कविता में सच पर आधारित जो कुछ पंक्तियां हैं, एक प्रसंग दिया गया है जिसमें युधिष्ठिर जो है वो विदुर के पीछे जो है वो भाग रहे हैं। यहाँ पर जो युधिष्ठिर है वो सत्य यानी कि विदुर, उसको जो है सत्य का एक प्रतीक माना गया है, तो उसके पीछे जो है वो भाग रहे हैं और जो विदुर है वो रुकते नहीं है, लेकिन वो फिर भी उनका पीछा कर रहे हैं। एक सत्य यानी कि विदुर, उसके आधार पर एक कविता का रचन किया गया है। तो एक बार हम कविता पढ़ेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। जब हम सत्य को पुकारते हैं तो वह हमसे हटता जाता है, जैसे गुहारते हुए युधिष्ठिर के सामने से भागे थे विदुर और भी और भी घने जंगलों में। इसका अर्थ है कि जब हम सत्य को पुकारते हैं, कि जब हम सत्य की खोज में कहीं निकलते हैं तो वो सच जो है ना वो हमसे और भी कहीं दूर चला जाता है, वो हमसे बिल्कुल अलग हो जाता है। कैसे हुआ था? गुहारना मतलब पुकारना होता है, पुकारना। जैसे गुहारते हुए युधिष्ठिर के सामने से भागे थे विदुर। विदुर यहाँ पर एक जो है जो है सच का मानवीकरण विदुर के साथ किया गया है, विदुर को सच का प्रतीक माना गया है यहाँ पर। तो युधिष्ठिर जो है, एक प्रसंग हुआ था जिसमें युधिष्ठिर जो है वो विदुर जी को बुला रहे थे, लेकिन जो विदुर है ना वो आगे भागे चले जा रहे थे, लेकिन जो युधिष्ठिर है वो फिर भी उनके पीछे जा रहे थे और उनको जो है पुकार रहे थे, बार बार पुकार रहे थे ताकि बस वो उनको सुन ले। और एक समय के बाद जो विदुर है वो रुक जाते हैं और वो उनकी बात को सुनते हैं। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि जो जैसे कि युधिष्ठिर जो है वो भाग रहे थे और वो युधिष्ठिर और जो है वो विदुर को पुकार रहे थे घने जंगलों में, और उसके बावजूद भी जो विदुर है वो लगातार आगे बढ़ रहे थे, यानी कि सच जो है वो आगे बढ़ता चला जा रहा था। तो ऐसे में जब भी हम सच को पुकारते हैं तो जो सच है वो हमसे पीछे हटता चला जाता है। इसमें ये चीज बोली गई है।
विदुर एक व्यक्ति है और सत्य एक भाव है, तो विदुर को सत्य भाव से जो है उसको प्रतीक दिया गया है, उसका सत्य भाव का प्रतीक। अगर मैं विशेष की बात करूं तो तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो युधिष्ठिर है वो विदुर के पीछे भाग रहे हैं, यानी कि सत्य के पीछे भाग रहे हैं, सच की खोज के पीछे भाग रहे हैं। हम इसको इस तरीके से ले सकते हैं। और जितना वो सच के पीछे भाग रहे हैं उतना ही सच जो है वो उनसे दूर होता चला जा रहा है। इसका मतलब ये होगा। फिर हम इसका भावार्थ कर चुके हैं तो हम इसका एक बार विशेष देखेंगे। विशेष में हम करेंगे कि जो विदुर है उनको सत्य का प्रतीक माना गया, और नंबर दो सरल भाषा का प्रयोग, दृष्टांत अलंकार का भी इसमें इस्तेमाल हुआ है, तो हम नंबर तीन पर डालेंगे दृष्टांत अलंकार। हम इसमें ये तीन चीजें डालेंगे। उसके बाद इसका भावार्थ कि कवि विष्णु खरे ने इस कविता के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि किस तरह आज के युग में सत्य की पकड़ जो है वो कमजोर होती जा रही है। लोग सत्य की जगह पर झूठ का सहारा ले रहे हैं। कवि के अनुसार सत्य को केवल पुकारने मात्र से ही वह प्राप्त नहीं हो जाता। सत्य को पाने के लिए कठोर तप की आवश्यकता होती है। जिस तरह सोना तप कर जल कर फिर जाकर चमकता है, ठीक उसी प्रकार सत्य को पुकारने के लिए वह प्राप्त नहीं होता। सत्य को पाने के लिए आपको पहले तपना पड़ेगा, तब जाकर सत्य आपको आवाज देगा। जैसे युधिष्ठिर विदुर को पुकार रहे थे तो वे विदुर है वो आगे बढ़ रहे थे, वो जवाब नहीं दे रहे थे, तो उनका जवाब पाने के लिए युधिष्ठिर को कठिन तप करना पड़ेगा, तभी जाकर जो विदुर है वो उनको जवाब देंगे। सत्य कविता का यह अंश आपको महाभारत की कहानियों से कुछ मिलता जुलता दिखेगा। जब युधिष्ठिर सत्य की बात कहने वाले विदुर के पास जाते हैं, उन्हें सच का साथ देने के लिए कहते हैं, तब विदुर पांडव के साथ हुए अन्याय के प्रति कोई व्यर्थ प्रकट नहीं करते हैं और युधिष्ठिर जब सत्य के साथ खड़े होने के लिए कहते हैं तब विदुर उनसे जो मुंह छुपाकर आगे भाग जाते हैं। तो ये उस प्रसंग का एक अंश है। अर्थात यहाँ पर दो चीजें देखी गई हैं, एक सत्य के पीछे भागता हुआ युधिष्ठिर और दूसरा सत्य का प्रतीक विदुर अन्याय के पक्ष में कुछ ना कहते हुए युधिष्ठिर से अपना मुंह छिपाए रहते हैं। पांडव के साथ गलत होने के कारण वह अपना मुंह छिपाए रहते हैं, अर्थात वह सत्यवादी होते हुए भी सत्य का साथ नहीं देते हैं। इस पंक्ति में ये चीज बताई गई है। उसके बाद अगला है, सत्य शायद जानना चाहता है कि उनके पीछे हम कितनी दूर तक भटक सकते हैं। देखिए, जब हम ना यहाँ पर आपको थोड़ा सा उदाहरण देना चाहूंगी, जब हम लोग बात करते हैं ना हम मंजिल की, तो मंजिल पाना इतना आसान नहीं होता है। हम उसके आ, उसके उसको पाने की जंग में बहुत कोशिश करते हैं, बहुत परिश्रम करते हैं, लेकिन फिर भी हम कभी ना कभी आ, कुछ ना कुछ छोटी छोटी जो जगह है उन पर हम उसको पाने से रह जाते हैं। तो ऐसे में हमें अपने आप को दृढ़ निश्चयी बनाना होगा कि चाहे वो कितनी भी आगे जाए, चाहे हम थोड़े से या ज़्यादा से रहे, लेकिन हम उसको पाकर रहेंगे। तो सच का भी कुछ ऐसा ही सीन है कि सच को हम पाना चाहते हैं लेकिन सच हमसे आगे भाग रहा है, तो हमें उसको भागने के लिए हमें और कोशिश करनी पड़ेगी, हमें उसे फिर पाना पड़ेगा और फिर वो आगे भागेगा और हमें फिर उसके लिए प्रयासरत होना पड़ेगा। तो यहाँ पर उसकी तुलना कुछ इस प्रकार से की गई है। तो वो कहते हैं कि सच ना ये चीज़ जानना चाहता है कि आप उसके पीछे तक कितनी दूर जा सकते हो, यानी कि आप उसको पाने के लिए कितनी मेहनत कर सकते हो, कितने आप दृढ़ निश्चय हो, कितना आप उसके लिए प्रयास कर सकते हो। ये चीज़ें इन पंक्तियों में कही गई हैं। इसका हम प्रसंग लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में सत्य नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से जो विष्णु खरे जी हैं वो सत्य की महिमा का बखान कर रहे हैं और उसके बाद हम इसकी व्याख्या जो है वो करेंगे। भावार्थ, सत्य में शायद कभी-कभी जानना चाहता है कि हम सत्य का साथ पाने के लिए कितनी दूर तक जा सकते हैं। शायद विदुर भी यही जानना चाहते थे कि युधिष्ठिर विदुर का साथ पाने के लिए किस हद तक कितनी दूर तक जा सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे विदुर आगे बढ़ रहे थे युधिष्ठिर जो है उनका पीछा कर रहे थे, तो वो ये जानना चाहते थे कि वो उनके पीछे कितनी दूर तक आ सकते हैं। यहाँ पर इन पंक्तियों के माध्यम से ये बताया गया है। उसके पीछे उसके बाद हम इन पंक्तियों में विशेष लिखेंगे। विशेष में हम लिखेंगे कि जो है सच को पाना इतना आसान नहीं होता, तो इसमें जो है दृढ़ निश्चयी प्रवृत्ति की बात की गई है पंक्तियों में कि व्यक्ति का दृढ़ निश्चयी होना बहुत जरूरी है। दूसरा है कि सरल भाषा का इस्तेमाल है। तीसरा है भाषा में प्रवाहमयता आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो ये आप तीन तीन बिंदुओं में आप इसके विशेष को खत्म करेंगे। उसके बाद अगला है, कभी दिखता है सत्य और कभी ओझल हो जाता है और हम कहते रह जाते हैं कि रुको यह हम हैं। जैसे धर्मराज के बार बार दुहाई देने पर कि ठहरिए स्वामी विदुर, यह मैं हूं आपका सेवक कुंती नंदन युधिष्ठिर, वे नहीं ठिठकते। ये हमारे पास अगला पद्यांश है। कभी दिखता है सत्य, पहले इसका प्रसंग करेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में सत्य नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से विष्णु खरे जी जो हैं सत्य की पकड़ के लिए आपके आत्मविश्वास के ऊपर बात कर रहे हैं। उसके बाद हम इसकी व्याख्या करेंगे कि सत्य कभी दिखता है कि सत्य जो है हमें कभी लगता है कि हम बस पहुंच गए अपनी मंजिल तक, हमने बस सत्य को पा लिया। कभी-कभी ऐसे ही हमारे सामने हालात आ जाते हैं और अचानक से क्या होता है कि वो हमारी आंखों के सामने से ओझल हो जाता है, यानी कि हम जब अपनी मंजिल के बहुत करीब आ जाते हैं और उस करीब आने के बावजूद भी हमें एकदम से वो मंजिल हमसे दूर चली जाती है। तो सत्य कभी हमारे सामने आ जाता है, कभी हमारे सामने आंखों के आगे से ओझल हो जाता है। जैसे विदुर जब वो आगे जा रहे थे तो कभी वो युधिष्ठिर को जाते हुए दिखाई दे रहे थे, कभी अचानक से वो ओझल यानी कि छिप गए थे।
ओझल अर्थात छिपना, तो कभी वो छिप गए थे। तो सत्य का भी बिल्कुल ऐसा ही है और हम कहते रह जाते हैं कि रुको हम यह हैं। जब हम मंजिल पाने की बात करते हैं, सच पाने की बात करते हैं, तो हम ये कहते रह जाते हैं कि बस रुक जाओ, बस रुक जाओ, बस इतना हमने इतनी मेहनत करी, अब तो रुक जाओ, अब तो रुक जाओ, लेकिन हम बस कहते रह जाते हैं और जो वो सच है वो हमसे बहुत आगे निकल जाता है। जैसे धर्मराज, धर्मराज यहाँ पर युधिष्ठिर को बोला गया है। जैसे धर्मराज के बार बार दुहाई देने पर भी, दुहाई मतलब पुकारना, उनको बार बार उनको समझाना कि ठहरिए स्वामी विदुर, यह मैं हूं आपका सेवक। तो युधिष्ठिर ने उनको बार बार पुकारा कि आप रुक जाइए, ये मैं हूं आपका सेवक हूँ, कुंती नंदन। कुंती नंदन अर्थात नंदन मतलब बेटा, जो युधिष्ठिर थे ना वो कुंती के बेटे थे। तो उन्होंने बोला कि मैं कुंती नंदन पुत्र हूँ, मैं आपका सेवक हूँ, आप रुक जाइए, आप मेरी बात को सुनिए। वो बार बार विदुर यानी कि सत्य को पुकार रहे थे, लेकिन जो सत्य है वो उनसे पीछे जो है हटी जा रहा था और वो जो है कभी दिख रहा था कभी नहीं दिख रहा था। इस प्रकार से जो है इसमें इसका वर्णन किया गया। ठिठकना अर्थात रुकना, वो उसके बावजूद भी उन्होंने कितना ही पुकारा पर वो नहीं रुके थे। इसका अर्थ ये होगा। उसके बाद हम इसका एक बार विशेष देखेंगे। विशेष में युधिष्ठिर के दृढ़ निश्चय होने की बात की गई है। यहाँ पर अब आप एक शब्द देखेंगे, बार बार एक शब्द, तो बार बार शब्द में जो है एक शब्द की आवृत्ति बार बार आ रही है, इसके कारण यहाँ पर जो है पुनः रूक्ति प्रकाश अलंकार होगा। और यहाँ पर आप लिख सकते हैं दृष्टांत अलंकार भी इसके अंदर इस्तेमाल हुआ है, तो आप यहाँ पर यह लिखेंगे दृष्टांत अलंकार का भी इसमें प्रयोग किया गया है। ये हमारा इसका विशेष होगा। भावार्थ, कवि विष्णु खरे ने इन पंक्तियों के माध्यम से हमें यह बताने का प्रयास किया है कि सत्य कभी हमारे आसपास ही रहता है और कभी हमें दिखता ही नहीं है, क्योंकि कभी-कभी सत्य हमसे बहुत दूर हो जाता है, ओझल हो जाता है, गायब हो जाता है और कहाँ चला जाता है ये हमें पता भी नहीं चलता। तभी तो बार-बार धर्म के राजा युधिष्ठिर के कहने पर और विनती करने पर भी स्वामी विदुर नहीं रुकते। युधिष्ठिर ने विदुर स्वामी से यह भी कहा कि मैं कुंती नंदन हूँ, यानी कि कुंती का बेटा हूँ, अर्थात कुंती का पुत्र आपका सेवक हूँ, आप रुकिए। मगर विदुर नहीं रुकते और वे जंगल की ओर जो है भाग जाते हैं। सत्य हमारी परीक्षा लेता है कि हम किस हद तक सत्य के पीछे भाग सकते हैं, उसको पाने के लिए तैयार जो प्रयास है हम वो कर सकते हैं। अगला है, जैसे शमी वृक्ष के तने से टिक कर ना पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेष देखा था अंतिम बार।
और उनमें से उनका आलोक धीरे धीरे आगे बढ़कर मिल गया था युधिष्ठिर में। सिर झुकाए निराश लौटते हैं हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला। हाँ, हमने उसके आकार से निकलता हुआ वह प्रकाश पुंज देखा था जो हम तक आता हुआ वह हम में विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया। ये हमारा अगला जो है एक पद्यांश है। शमी वृक्ष एक वृक्ष का नाम है जो कि महाभारत में इस वृक्ष का इस्तेमाल बार बार हुआ है, तो वो है निर्निमेष होता है बिना पलक झपकाए, बिना पलक झपकाए ये होता है। उसके बाद आलोक का अर्थ होता है प्रकाश, पुंज अर्थात किरण, प्रकाश की किरणें जो निकलती हैं उसको हम पुंज कहते हैं। जब बहुत सारी प्रकाश की किरणें एक साथ निकल कर आती हैं। विलीन होना या समा जाना या मिल जाना, या मिल जाना, ये होंगे इसके अर्थ। उसके बाद है कि यहाँ पर पहले प्रसंग करेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में सत्य नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से जो विष्णु खरे जी हैं, युधिष्ठिर के जो है दृढ़ निश्चय के कारण जो है उनको सत्य जो है उनके लिए कुछ समय के लिए रुक जाता है, उस जो पंक्ति है उनका वर्णन कर रहे हैं। उसके बाद हम इसका अर्थ करेंगे कि जैसे शमी वृक्ष के तने से टिककर ना पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेष देखा था। कि जब जो विदुर है, जब वो शमी वृक्ष के तने से टिककर खड़े हुए थे, वहां पर एक वृक्ष था शमी नाम का, उस वृक्ष के जब तने से वो टिककर खड़े थे वहां पर, तो उन्होंने जो है धर्मराज को इस तरीके से देखा था कि वो उसे पहचान नहीं रहे हैं, उन्होंने उसको इस प्रकार से देखा और उसके बाद ना पहचानते हुए भी उन्होंने उनको पहचाना और उसको जो है बिना पलक झपकाए जो है लगातार एक बार उनको देखते रहे अंतिम बार। कि कई बार हमारे सामने ऐसा होता है कि हम किसी को नहीं जानते, हम उसको पहचान नहीं पा रहे, लेकिन फिर भी हम उसको पहचानने की कोशिश करने के लिए हम उसकी तरफ देखते हैं। तो कुछ ऐसा ही विदुर ने किया कि वो उसको ना पहचान पा रहे थे, लेकिन फिर भी जो है बिना पलक झपकाए जो है उनको देख रहे थे और उनमें से उनका आलोक धीरे धीरे आगे बढ़ गया था युधिष्ठिर में। और जब वो युधिष्ठिर को देख रहे थे तो जो उनका प्रकाश है, जो उनके अंदर का प्रकाश है, वो उनको देखते ही देखते वो युधिष्ठिर के अंदर उसका जो प्रकाश है वो मिल गया था। यानी कि विदुर अर्थात सत्य का जो प्रकाश है वो जाकर युधिष्ठिर में समा गया था।
सिर झुकाए निराश लौटते हैं हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला, और हम जो है अपने आप को क्योंकि दृढ़ निश्चय नहीं रख पाते हैं, इसलिए जो सत्य है वो हमसे निराश हो जाता है और हम जो है सिर झुकाकर निराश होकर वापस लौट आते हैं कि सत्य जो है हमें नहीं मिला। तो हमें जो है उसको पाने के लिए युधिष्ठिर की तरह हमें प्रयासरत होना पड़ेगा, हमें दृढ़ निश्चय होना पड़ेगा, तभी जाकर जो हम सत्य है उसको पा सकते हैं। हाँ, हमने उसके आकार से निकलता एक प्रकाश पुंज देखा था। तो विदुर जो है जब उन्होंने युधिष्ठिर की तरफ देखा था तो उनके जब उसके देखने के बाद उनके आंखों से जो एक प्रकाश पुंज, जो सच्चाई की एक जो पुंज निकलकर, जो किरणें निकल कर आ रही थी, वो युधिष्ठिर में मिली और उन किरणों से युधिष्ठिर को एक बार को यह लगा कि उन्होंने जो सत्य है उसको पा लिया है। वह हम में विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया। तो उस उस समय ये प्रतीत हुआ कि या तो वो युधिष्ठिर में मिल गया है या उससे मिलते ही उसके अंदर समाया और एक ही दम से बाहर निकलकर जो है वो आगे बढ़ गया। तो ये दो परिस्थितियां उसके सामने यहाँ पर देखने को मिलती हैं कि युधिष्ठिर ने अपने दृढ़ निश्चय के कारण उस सत्य को पा लिया और उसके बाद जो है वो सत्य जो है आगे बढ़ गया। ये हमारी पंक्तियां थी। पहले हम इसका विशेष करेंगे। पहले हम इसका विशेष करेंगे। विशेष में पहली चीज तो हम बिल्कुल यही लिखेंगे कि बिल्कुल सरल भाषा का इस्तेमाल है। दूसरी चीज हम इसमें यहाँ पर लिखेंगे दृष्टांत अलंकार का प्रयोग किया गया है। तीसरा आप यहाँ पर देखिए प्रकाश पुंज, आपको ये शब्द देखने को मिलेगा और प वर्ण की आवृत्ति के कारण आपको यहाँ पर अनुप्रास अलंकार देखने को मिलेगा। अनुप्रास अलंकार यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए, हाँ हमने इसमें भी आपको अनुप्रास अलंकार देखने को मिल रहा है। धीरे धीरे शब्द में आपको पुनः रूपति प्रकाश अलंकार देखने को मिल जाएगा धीरे वर्ण की आवृत्ति के कारण। तो यहाँ पर जो है ये हमारा विशेष खत्म होता है। भावार्थ, सत्य का प्रकाश उन पर बिखर रहे थे जिससे उनसे छिपकर वह भी आखिरी बार आखिरी बार कहने उसके बाद हम इसका भावार्थ देखेंगे कि सत्य का प्रकाश उन पर बिखर रहा था, उनसे छिपकर वह भी आखिरी बार। कहने का तात्पर्य यह है कि इस घटना के बाद विदुर की मृत्यु हो जाती है। विदुर को यह एहसास होता है कि वह अब जीवन और मृत्यु के माया जाल से निकलने वाले हैं और इस माया जाल से निकलने से पहले वो अपने अंदर की, जो उनके अंदर की एक ऊर्जा है जो प्रकाश पुंज के रूप में बाहर आ रही है, वो ऊर्जा को किसी और को देना चाहते थे। जब वो युधिष्ठिर को देख रहे थे तो उस समय उनको एहसास हुआ कि उनकी जो मृत्यु है वो होने वाली है और उनके जो अंदर ऊर्जा है वो उस ऊर्जा को प्रकाशवान यानी कि प्रकाश पुंज के माध्यम से युधिष्ठिर को देना चाहते थे और उनको जो है लग रहा था कि युधिष्ठिर से अच्छा व्यक्ति इसके लिए कोई भी नहीं हो सकता है। तभी तो जैसे उनको पता चलता है कि सत्य की खोज में निकले युधिष्ठिर उनसे सत्य का साथ पाना चाहते हैं, तो महाराज युधिष्ठिर को विदुर अपनी सारी शक्तियां दे देते हैं और वो उसके बाद मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। अगला रहेगा, हम कह नहीं सकते ना तो हमसे कोई स्फुरण हुआ और ना ही कोई ज्वर हुआ, किंतु शेष सारे जीवन हम सोचते रह जाते हैं कैसे जाने कि सत्य का वह प्रतिबिंब हम में समाया या नहीं। हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमक उठता है क्या वह उसी की छुअन है? जैसे विदुर कहना चाहते हो वही बात कह सकते थे। सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचा किए युधिष्ठिर ने खांडवप्रस्थ से इंद्रप्रस्थ लौटते हुए। पहले इन पंक्तियों की बात करेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में सत्य नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से जो विष्णु खरे जी हैं सत्य का जब हमारे अंदर आगमन हो जाता है, समावेश हो जाता है, तो उसके बाद की स्थिति का वर्णन कर रहे हैं। उसके बाद हम इसकी व्याख्या करेंगे कि वह हम कह नहीं सकते ना हमें कोई स्फुरण हुआ और ना ही कोई ज्वर हुआ, कि जब सत्य हमारे अंदर प्रवेश कर जाता है तो ना तो हम में कोई चेतना ही इकट्ठी होती है और ना ही कोई ज्वर, ना ही हम बीमार होते हैं और ना ही ऐसा लगता है कि हमारे अंदर कोई ऊर्जा जो है वो जा रही है और हमें एकदम से कोई परिवर्तन हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं लगता। किंतु शेष सारे जीवन हम ये सोचते रह जाते हैं कि जाने सत्य का वह प्रतिबिंब हमें समाया कि नहीं, कि सत्य हमारे अंदर समा चुका है, लेकिन हम उसके बावजूद भी पूरे जीवन ये चीज सोचते रह जाते हैं कि वो हम में समाया है या नहीं। जिस प्रकार से विदुर ने अपने प्रकाश पुंज को युधिष्ठिर के अंदर जो है समा दिया था, तो युधिष्ठिर ये सोच रहे थे कि उनका प्रकाश पुंज उनको मिला या नहीं, सत्य उनको मिला या नहीं। इसी प्रकार से हम भी जो है हमेशा सोचते रह जाते हैं कि क्या हम में सत्य समाया या नहीं समाया। हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमक उठता है क्या वह उसी का छुअन है? और कभी-कभी हमारी आत्मा में जो एक चमक उत्पन्न होती है या जो हमारी आत्मा में एक दीप्ति सी उत्पन्न होती है, क्या वो दीप्ति इसकी छुअन है? क्या वही है कि हम ये कह रहे हैं कि हमारी आत्मा में छुअन उत्पन्न हो, इसका मतलब है कि हमारी आत्मा में सत्य घुस गया है? क्या हम ये वाली बात कह रहे हैं? तो यहाँ पर इसका अर्थ जो है ये, ये दिया गया है, दमक अर्थात चमक या दीप्ति।
यहाँ पर ये होगा, हम एक बार इसका भावार्थ फिर इसका विशेष करेंगे। कविता के इस अंश में जो विदुर है वो शमी वृक्ष की टहनियों से चिपक कर युधिष्ठिर को देख रहे थे और अपना तेज बिखेर रहे थे। और हम पछताएंगे कि सत्य ने हमसे कोई बात नहीं की, जबकि सत्य बोलता नहीं है, बस समय रहते हमें उसे पहचानने की आवश्यकता है। वो ये कह रहा है कि सत्य जो है हमारे अंदर है, बस हम उस चीज़ को पहचान नहीं पाते कि वो हमारे अंदर कब आया और कब चला गया। हमें बस उसको पहचानना है। जिस दिन हमने सच को पहचान लिया उस दिन सत्य की जो समस्त शक्तियां हैं वो हमारे अंदर आ जाएंगी और हम सत्य से परिचित हो जाते हैं। इस अंश में कवि सत्य के बारे में कुछ बातें बताना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि जब सत्य का प्रकाश हमारे अंदर समाहित हो जाता है तो वह हमसे हमें कोई सबूत नहीं देता, वो हमें कहता नहीं है कि मैं तुम्हारे अंदर जा रहा हूँ, वो नहीं बोलकर जाता, क्योंकि उस वक्त ना ही हमारे शरीर के अंदर कोई हलचल होती है, ना कोई भूकंप या कंपन जैसा महसूस होता है, क्योंकि हमारे शरीर में तो हमें कुछ फील ही नहीं हो रहा है उस चीज़ के बारे में, तो ना ही वो हमें बता के जा रहा है, बस हमें तो इस चीज़ को महसूस करना है। अर्थात सत्य का प्रकाश जब हमारे अंदर आता है तो कुछ भी नहीं बताता, कुछ भी नहीं दिखाता, जिसे हमें यह मालूम चले कि आखिरकार सत्य का प्रकाश हमारे अंदर आया या नहीं आया। ये हमारी पंक्तियां हो जाएंगी। पहले हम इसका विशेष करेंगे। विशेष में हम लिखेंगे सरल भाषा का इस्तेमाल हुआ है, और दूसरा अगर आप यहाँ पर देखें आपको एक कभी कभी शब्द देखने को मिल रहा है, सरल भाषा, कभी कभी शब्द में कभी वर्ण की आवृत्ति के कारण पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। तो आप इसमें लिखेंगे कभी कभी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ये होगा हमारा इसका। उसके बाद हम अपने अगले काव्यांश पर आएंगे। विदुर कहना चाहते तो वही बात कह सकते थे, सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचा किए युधिष्ठिर ने खांडव प्रस्थ से इंद्रप्रस्थ लौटते हुए। पहले प्रसंग करेंगे। प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा में सत्य नामक कविता से उद्धृत की गई हैं, जिसके रचयिता विष्णु खरे जी हैं। और इन पंक्तियों के माध्यम से जो कवि हैं वो युधिष्ठिर के जो मन की जो स्थिति है उसका वर्णन कर रहे हैं। उसके बाद हम इसकी व्याख्या करेंगे कि विदुर कहना चाहते हैं तो वही बात कह सकते थे। वो ये कह रहा है कि विदुर जो है अगर वो बताना चाहते तो वो बता सकते थे कि जो उन्होंने जो है उसके अंदर एक जो प्रकाश पुंज है वो डाल दिया है, अगर कुछ ऐसा होता तो वो उसको बता सकते थे। सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट युधिष्ठिर ने नीचा किया हुआ, तो युधिष्ठिर ने अंत समय में जो अपना मुकुट है जो उन्होंने पहना हुआ था वो माथे के साथ नीचा किया, और ये वो ये वाली बात सोच रहे थे कि अगर विदुर बताना चाहते हैं उनको ये वाली बात तो बता देते कि उन्होंने जो है उनको अपनी शक्तियां दे दी हैं। ऐसे युधिष्ठिर सोच रहे थे। खांडव प्रस्थ नाम यहाँ पर एक जगह का नाम है, और इंद्रप्रस्थ वो वहां से खांडव प्रस्थ नाम की जगह से इंद्रप्रस्थ जब वो युधिष्ठिर है, जब वो जा रहे थे तो जाते जाते वो रास्ते में ये चीज सोच रहे थे कि अगर अगर विदुर चाहते तो वो उसको ये वाली बात बता सकते थे कि उन्होंने जो है उसको प्रकाश पुंज दे दिया है, अर्थात अपनी सारी शक्तियां जो है उसको दे दी हैं। ये हमारा इसका अंत में भावार्थ था। हम इसका बाद में विशेष लिखेंगे। सरल भाषा है। दूसरा आप इसमें लिखेंगे, देखिए खांडव प्रस्थ से इंद्रप्रस्थ, जब इस प्रकार के शब्द हमें देखने को मिलते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि तुकांत शब्दों का इस्तेमाल जो है एक पंक्ति में किया गया है। तो आप यहाँ पर ये वाली बात बोल सकते हैं कि तुकांत शब्दों का इस्तेमाल है, तुकांत शब्द आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ हमारी जो कविता है यह यहाँ पर खत्म होती है। अब इस कविता से जुड़े हुए जितने भी प्रश्न हैं जो परीक्षा में पूछे जाने हैं, एक बार अब हम उनके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न उत्तर शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक बात बोलना चाह रही हूँ कि ना हमें प्रश्न उत्तर उस तरीके से तैयार करना है जिस तरीके से हमें हमारी परीक्षा में उनके उत्तर लिखने में मदद मिले। तो सबसे पहली बात हमें ना ये चीज़ पता होनी चाहिए कि जो हमारी, जैसे कि हमने पहले इस बारे में बात की है कि जो हमारी परीक्षा है उसमें जब हम व्याख्या की बात करते हैं तो किसी भी कविता में जो व्याख्या होती है वो छह अंकों की आती है। जिस प्रकार से अभी हमने व्याख्या करी है, हम हर कविता की बहुत अच्छे से व्याख्या सीखते आ रहे हैं, जिसमें कि हम पहले उसका प्रसंग सीखते हैं, फिर हम उसकी व्याख्या करते हैं और फिर हम उसकी भाषा लिखते हैं। तो जिस तरीके से हम ये चीज़ लगातार करते आ रहे हैं, तो जो आपकी ये कविता में जो ये व्याख्या है, ये आपकी परीक्षा में अगर आपकी इस कविता से या किसी भी कविता से आती है तो वो छह अंकों की होती है। तो आपको इसको बहुत अच्छे से करना है। कौन सी कविता आएगी हमें ये नहीं पता, लेकिन जो कविता आएगी हमें उस कविता की व्याख्या को बहुत अच्छे से करना है ताकि हमारे सामने कोई भी चीज़ आ जाए हमें उसके बारे में पता हो और हम उसको लिख पाएं। एक चीज़ ये, दूसरी अगर प्रश्न उत्तर हमारे सामने आते हैं तो प्रश्न उत्तर जो है आपके सामने चार अंकों के आएंगे, तो आपको जो है अपने लिए प्रश्न भी तैयार करने हैं, यानी कि एक कविता में से दो प्रश्न तो आपको वो भी तैयार करने हैं साथ ही साथ। तो इस कविता में जितने भी हमारे सामने जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न आएंगे, मैं आपको वो महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगी और आप उन प्रश्नों पर जो है बहुत ध्यान देंगे और उनको जरूर करेंगे। तो चलिए एक बार शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न रहेगा कि सत्य क्या पुकारने से मिल सकता है और युधिष्ठिर विदुर को क्यों पुकार रहे हैं, महाभारत के प्रसंग से सत्य के अर्थ को खोलें। तो यहाँ पर है कि वो प्रश्न पूछ रहा है कि सत्य जो है क्या पुकारने से मिलता है। सत्य, जब हमने यहाँ पर इस कविता में पढ़ा था कि जो विदुर है वो आगे जा रहे थे और युधिष्ठिर जो है उनका पीछा कर रहे थे, और जैसे ही वो युधिष्ठिर विदुर को बुलाते वो और भी जा रहे थे, और भी आगे जा रहे थे। तो यानी कि सत्य जो है जब तक आपके अंदर एक दृढ़ निश्चय नहीं होगा, आपको जो है वो सत्य की जो मिलन है आपके आपका उसके साथ नहीं होगा।
तो युधिष्ठिर विदुर को क्यों पुकार रहे थे? क्योंकि जो है वो सत्य को पाना चाहते थे, यानी कि वो विदुर को एक सत्य, जो उन्होंने विदुर में एक सत्य को देखा था उसको पाना चाहते थे। महाभारत के प्रसंग में किसका उदाहरण हम दे सकते हैं? विदुर का और युधिष्ठिर का उदाहरण जो है हम दे सकते हैं। एक बार इसका उत्तर हम देखते हैं कि सत्य अगर आवाज लगाने से मिल जाता तो शायद आज चारों तरफ झूठ नहीं फैला होता। कविता के अनुसार सत्य को बुलाने से नहीं बल्कि सत्य बोलने से सत्य का पता चलता है कि हम क्या बोल रहे हैं, वो चीज जो है वो बताती है कि सच क्या है और झूठ क्या है। सत्य को पाने के लिए संघर्ष करने पड़ते हैं, जैसे महाभारत में धर्मराज युधिष्ठिर ने संघर्ष किया था कि जो विदुर है वो उनसे दूर जा रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपना निश्चय जो है वो मजबूत रखा और उसके साथ साथ जो है उन्होंने एक टाइम के बाद सत्य को पा लिया था। जिस तरह युधिष्ठिर ने अपने संपूर्ण जीवन में केवल सच ही कहा था और सत्य को ही अपना धर्म समझा था, और शायद इन्हीं कारणों की वजह से जो उन्हें धर्मराज भी कहा जाता था, धर्मराज अर्थात धर्म का राजा, कि जो सच की खोज में निकला और अपने दृढ़ निश्चय के कारण उसने सच को अंत में पा लिया। लेकिन उसमें अंत में ये कविता में एक पंक्तियां भी आई थी कि जो युधिष्ठिर है, जब उनके अंदर जो विदुर है, जब उनका प्रकाश पुंज समा गया तो उनको पता ही नहीं चला और वो फिर भी ये चीज सोच रहे थे कि मुझे वो मिल जाता। यानी कि जब वो प्रकाश पुंज अंदर आता है तो कोई दीप्ति, कोई चमक, कोई प्रकाश, कोई कंपन नहीं होता है, लेकिन उसके बावजूद भी जब सच हमारे अंदर प्रवेश कर जाता है तो हमें उसकी अनुभूति स्वयं करनी पड़ती है, कोई अन्य चीज, भारी वस्तु हमें उसकी अनुभूति नहीं कराती है। ये हमारा पहला प्रश्न था। उसके बाद अगला रहेगा, सत्य का दिखना और ओझल होना से कवि का क्या तात्पर्य है। देखिए, एक समय हमारा वो आता है जिस समय पर जो सच है ना वो हमें लगता है कि बस हमने उसको पा लिया और बस अब अब हमारी जो मंजिल है वो हमें मिल चुकी है, लेकिन अगले ही पल क्या होता है कि जो वो सच है वो हमारी आंखों से देखते ही देखते कहीं गायब हो जाता है। तो सच को पाने के लिए एकदम से वो दिखाई दे रहा है और उसी समय पर ओझल भी हो रहा है। तो यहाँ पे इसका अर्थ है कि हमें सच को पाने के लिए प्रयासरत रहना पड़ेगा। अगर हम इसके लिए प्रयासरत नहीं रहेंगे तो वो हमें दिखेगा, लेकिन उसके बाद जो है वो ओझल हो जाएगा, क्योंकि हमारी जो मन शक्ति है वो इतनी मजबूत नहीं है कि उसके दिखने के बाद उसको पकड़ ले, तो वो अपने आप ही ओझल हो जाता है। तो अगर हमारी मन स्थिति मजबूत होगी तो वो ओझल नहीं होगा और वो दिखेगा भी और वो हमारे अंदर समा भी जाएगा। सत्य सभी व्यक्ति के अंदर विराजमान है, फर्क सिर्फ इतना है कि हर व्यक्ति सत्य को महसूस नहीं कर पाता। हर एक व्यक्ति में अच्छे गुण भी हैं और और जो है उनके अंदर बुराइयां भी हैं, तो हमें अपनी बुराइयों को दूर करके बस अपनी अच्छाइयों को ऊपर उठाना है। सत्य ओझल हो जाता है जब झूठ सत्य के सामने भारी हो जाता है, बस वो छिप जाता है कहीं पर। सत्य अगर सही तरीके से बोला जाए तो सत्य सत्य है, अगर सत्य को लोग तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत करते हैं तो सत्य ओझल हो जाता है।
सत्य हमेशा उनको ही दिखता है जो सत्य को अपना सब कुछ मान लेते हैं, अर्थात सच्चाई के रास्ते पर चलते हैं। सच सिर्फ उन्हें ही दिखाई देता है जो अपने जीवन में हर छोटी बात के लिए झूठ का सहारा लेते हैं, उन्हें सच दिखाई नहीं देता। हमारा अगला प्रश्न होगा, सत्य और संकल्प के अंत्य संबंध पर अपने विचार जो है व्यक्त कीजिए। देखिए, मैंने एक चीज सोच ली कि मैं ये चीज करके रहूंगी, लेकिन उस पर क्या मैंने उसका मैंने बस सोच लिया कि हाँ मुझे ये करना है, लेकिन मेरा जो संकल्प है ना वो बहुत ही कमजोर है। बस उस कमजोर संकल्प के चलते मैंने जो सोचा और चार दिन बाद वो मेरी सोच गायब हो गई। लेकिन वहीं पे मैंने किसी चीज़ को सोचा और सोचने के बाद मैंने अपने संकल्प को मजबूत किया, मैंने खुद को दृढ़ निश्चय किया कि मैं ये करके रहूंगी चाहे कुछ भी हो जाए। तो जब मेरा संकल्प जब मजबूत होगा ना तो मुझे किसी भी चीज़ को हासिल करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जैसे ही संकल्प कमज़ोर पड़ गया ना, वैसे ही उस चीज़ को हासिल करने में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो जब तक आप किसी चीज़ को पाने के लिए ठान लेते हो, जब तक उस चीज़ का संकल्प जो है वो मजबूत नहीं होगा, आपका वो ठानी हुई चीज़ व्यर्थ हो जाएगी, क्योंकि आपका जो संकल्प है वो मजबूत नहीं है। तो इसके बीच में बहुत ही संबंध है कि दोनों का एक दूसरे के साथ जुड़ा होना ज़रूरी है। अगर आपने कुछ सोच लिया और आपके अंदर वो आप जो है डिटरमाइंड नहीं हो उस चीज़ को लेकर, तो आप उसको नहीं पा सकते। लेकिन अगर आपने किस अगर आप किसी चीज़ को लेकर डिटरमाइंड हो तो आप उसके लिए कोशिश करते हो तो एक दिन आप अवश्य ही उस चीज़ को हासिल कर लोगे। तो इनके बीच में बिल्कुल रिलेशन है। एक भक्त और भगवान के बीच कैसा संबंध होता है, ठीक वैसा ही संबंध जो है वो सत्य और संकल्प के बीच में होता है। भक्ति के मार्ग से होकर ही मनुष्य भगवान को प्राप्त जो है वो करता है। ठीक वैसे ही सत्य के मार्ग पर चलने के लिए संकल्प का होना अति आवश्यक है। आप आप दृढ़ निश्चय हो, सत्य जो है एक दिन आपके कदमों में आकर गिर जाएगा। बिना किसी संकल्प के हम किसी भी मार्ग पर नहीं चल सकते। सत्य और संकल्प का आपस में बहुत ही गहरा संबंध है। सत्य भी उनका ही साथ देता है जो हमेशा सच के पथ पर लगे रहते हैं। कहते हैं कि सच्चाई का जो पथ होता है ना वो कठिन होता है, लेकिन एक दिन जो है ना वो आपको जीवन में खुशियां दिलाता है। और जो झूठ का पथ होता है वो बहुत आसान होता है, लेकिन जब आप उसकी अंत मंजिल पर पहुंचते हो तो उस मंजिल पर आपको जो है बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो कठिन रास्ते से, सच्चाई के रास्ते से होकर गुजरे, अंत में आपको जो है खुशियां ही खुशियां मिलेंगी। झूठ बोलने वालों के जीवन में सत्य का कोई मोल नहीं होता, सत्य उनके जीवन में कभी भी प्रवेश नहीं करता। अगला है युधिष्ठिर जैसा संकल्प से क्या तात्पर्य है। देखिए, युधिष्ठिर बार बार जो है विदुर को विदुर को बुलाना चाहता था, लेकिन जो विदुर है वो फिर उसके आगे जा रहा था, फिर वो उसकी बात को अनसुना कर रहा था। युधिष्ठिर ने फिर उसको पुकारा और विदुर फिर आगे चला गया। लेकिन जो युधिष्ठिर था ना, उसने संकल्प कर रखा था कि वो जो सत्य को पाकर रहेगा, क्योंकि उसने इतना अपने आप में दृढ़ निश्चय कर रखा था, तो एक समय के बाद जो विदुर है वो आकर रुक भी गया था और उसने जो है अपना प्रकाश जो पुंज था, जो प्रकाश की किरणें थी या जो उसका अपना तेज था, उसने युधिष्ठिर के अंदर जो है अपना वो तेज प्रवाहित कर दिया था। यानी कि यहाँ पर अगर बात आती है तो दृढ़ निश्चय की आती है कि जिसने संकल्प कर लिया उसको जो है उसकी मंजिल मिल जाएगी और जो उस चीज में हार गया वो अपनी मंजिल से पीछे रह जाएगा। तो युधिष्ठिर संपूर्ण महाभारत में एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने हमेशा सत्य का साथ दिया और सत्य ही उनके जीवन का महत्वपूर्ण आधार था। युधिष्ठिर इतने सत्यवादी थे कि उनके समक्ष विदुर तक को भी झुकना पड़ गया था। युधिष्ठिर के जीवन में अनेक कठिनाइयां आई थी, मगर उन कठिनाई के परिस्थिति में भी उन्होंने सत्य का साथ नहीं छोड़ा था। उन्होंने अपने जीवन के अंतिम क्षण तक सत्य का ही साथ दिया। इसीलिए कवि सत्य कविता के माध्यम से युधिष्ठिर जैसा संकल्प रखने के लिए कहते हैं। और बहुत ही ज्यादा अच्छा प्रश्न है ये। अगर आप इस प्रश्न को देखें तो ये प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से बहुत अच्छा है और पूछा जाता है, तो आपको इस प्रश्न पर जो है थोड़ा ध्यान देना है। अगला प्रश्न होगा, सत्य की पहचान हम कैसे करें, कविता के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। देखिए, सत्य की जब सत्य हमारे अंदर प्रवेश करता है, या मैं ये कह दूं कि सत्य हमारे भीतर है, बस हमें उसे पहचानना है। और जब सत्य हमारे अंदर प्रवेश करता है तो ना तो कोई कंपन होती है, ना ही कोई तेज हमारे अंदर आता है, ना ही कोई चमक आती है, लेकिन बस हमें उस चीज़ का अनुभव करना पड़ता है कि वो हमारे अंदर प्रवेश कर चुका है, या हमारी जो छिपी हुई एक ताकत होती है वो एक सत्य है, तो हमें बस उसको पहचानना होता है। तुम उसकी पहचान कैसे करें? सत्य प्रत्येक मनुष्य के अंदर जो है वो विराजमान है, उसके अंदर पहले से ही है, उसे ढूंढने के लिए इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं होती। मनुष्य अगर अपने अंतर मन की आवाज सुनेगा तो उसे सत्य जो है अवश्य मिल जाएगा, बस खुद की आवाज सुननी है। कहते हैं कि इंसान जो है ना पूरे संसार से झूठ बोल सकता है, लेकिन वो खुद से झूठ नहीं बोल सकता। तो जब आप अपने मन की आवाज़ सुनोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये सच है या झूठ है, तो आपको सच का जो मार्ग है वो बहुत आराम से मिल जाएगा। सत्य कभी स्थिर नहीं रहता, उसे समय समय पर उपयोग करने की आवश्यकता होती है। जहाँ गलत हो वहाँ सत्य बोलना चाहिए, जहाँ अधर्म हो वहाँ धर्म का साथ देकर सत्य को जिताना जो है वो चाहिए। वो ये बोल रहे हैं कि अगर हमें लगता है कि किसी परिस्थिति में कि कोई चीज़ गलत है तो गलत का साथ ना देकर सही का साथ दें और अधर्म का साथ ना देकर धर्म का साथ दें। ऐसी परिस्थिति में हो सकता है कि आप उस समय बिल्कुल अकेले पड़ जाएं, लेकिन उस अकेलेपन से ना घबरा के जो सही है उसका साथ दें और अपने जीवन में आप सत्य को बहुत आराम से हासिल कर लेंगे।
अगला है, कविता में बार बार प्रयुक्त हम कौन है, उनकी चिंता क्या है। कविता में हम शब्द का इस्तेमाल बार बार किया गया। हम अर्थात कौन? हम अर्थात व्यक्ति। कौन से व्यक्ति? प्रयुक्त होने वाला वह हम वह व्यक्ति हैं जो हमेशा झूठ बोलते हैं। कौन से व्यक्ति? जो हमेशा झूठ का सहारा लेते हैं और अपने आप को जो है साबित करने के लिए छोटी से छोटी बात के लिए जो है सच को झुकला देते हैं और सच्चे सत्य को ढूंढने के लिए इधर उधर भटकते रहते हैं। जिनको पता है कि उन्होंने किसी बात को लेकर झूठ बोला है, लेकिन उसके बावजूद भी वो सत्य को ढूंढने के लिए बाहर की तरफ घूम निकलना शुरू कर देते हैं। अपने मन की आवाज को वो सुनना ही नहीं चाहते, तो उन लोगों के लिए जो है हम शब्द का इस्तेमाल किया गया है। सच की राह पर चल, अगर अपना भला चाहता है तो सच्चाई को पकड़। इन पंक्तियों में प्रकाश, इन पंक्तियों के प्रकाश में कविता का मर्म खोलिए कि सत्य की राह पर चल। जीवन में ना सबसे जो कठिन काम है वो है सच की राह को पर, सच की राह पर चलना। इससे कठिन काम कुछ भी नहीं है। अगर अपना भला चाहता है तो सच्चाई को पकड़, इससे कठिन काम कुछ भी नहीं है। झूठ बोलने से आसान काम कुछ नहीं है और सच बोलने से मुश्किल काम कुछ नहीं है। लेकिन हमें कोशिश करनी है कि, क्योंकि हम शुरुआत में हम ये नहीं कह सकते कि हम कर ही लेंगे, हम एक छोटे से शब्द से प्रयास करेंगे, हम एक छोटे से शब्द को लेकर चलेंगे कि हम कोशिश करेंगे कि हम हमेशा सच बोलें। अगर हमें कभी ज़रूरत पड़ती है झूठ बोलने की तो हम कोई ऐसा झूठ ना बोलें जो किसी के लिए हानिकारक साबित हो, और कोशिश तो यही करें कि हम हमेशा सच ही बोलें। कठिन रास्ता है, लेकिन अंत में जब हम जाएंगे तो जो वो मंजिल है वो बहुत ही आसान होगी। तो सच की राह पर चलना चाहिए। अगर अपना भला चाहता है तो सच्चाई को पकड़ और सच्चाई के रास्ते पर पर चलो, झूठ का सहारा नहीं लेना है। आज जिस समाज में हम सभी रहते हैं वह समाज और धर्म के पथ पर अग्र, वह समाज और धर्म के पथ पर अग्रसर हो रहा है। आज सच्चाई पर झूठ ज्यादा हावी हो रहा है। आज झूठ बोलने वालों की जीत होती है और सच बोलने वालों की हार होती है। क्योंकि जो हमारा समाज है उसमें हर छोटी से छोटी बातों के लिए झूठ बोला जाता है और जो है अपनी जिस भी मंजिल की होड़ में है उस मंजिल को पाया जाता है। लेकिन अगर आप सच की राह पर चलेंगे तो वो झूठ जो है उससे थोड़ा कठिन होगा, लेकिन बहुत आसानी से एक दिन जो है आप अपने ऊपर गर्व महसूस करेंगे। तो ये इसके प्रश्न थे। कविता खत्म हो गई हमारी, हमारे प्रश्न उत्तर खत्म हो चुके हैं। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर आपसे बोलना चाहूंगी कि कविता को बहुत अच्छे से हमें करना है, कविता के प्रसंग को, उसकी व्याख्या को, उसकी भाषा को, ताकि हमारे सामने चाहे कोई भी पद्यांश आ जाए, कुछ भी हमसे परीक्षा में पूछ लिया जाए, हम उस समय रेडी हो कि हमें इसका उत्तर आता है और हम इसका उत्तर कर सकते हैं। तो आपको बहुत अच्छे से इसकी व्याख्या करनी है। अगर हमें इसकी भाव का पता है, अगर हमें कविता के भाव का पता है तो हमें जो प्रश्न है ना, हमें उसको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम अपने शब्दों में भी उन उत्तरों को लिख सकते हैं। पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जो हमारी शब्द सीमा है वो जो है वो ज़्यादा ना हो जाए, बस इस बात का जो है हमें ध्यान रखना है।
कविता बहुत अच्छे से करनी है। जीवन परिचय जो कि मैं हर बार बोलती हूँ परीक्षा में पूछा जाएगा, और आपको जो जीवन परिचय है वो बहुत अच्छे से करना है। किसी, क्योंकि परीक्षा में किसका जीवन परिचय पूछा जाए इस बात का हमें नहीं पता, लेकिन हमें उस जीवन परिचय में जो कवि है या लेखक है उनका जन्म का समय, उनकी मृत्यु का समय, उन्होंने जो है कहाँ पर उनका जन्म हुआ, अगर उनके परिवार के बारे में कोई जानकारी है तो वो परिवार के बारे में जानकारी, साथ में अगर उनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ पर हुई, उनका अध्यापन कार्य अगर कुछ है तो वो, आप ये सब चीज़ें परिचय में। उसके बाद फिर साहित्यिक परिचय में उन्होंने कौन-कौन से पुरस्कार हासिल किए हैं वो लिखेंगे। उसके बाद अगर उनका साहित्य के प्रति झुकाव रहा है तो वो किस प्रकार रहा, उन्होंने अगर किसी पत्रिका का संपादन किया है तो आप वो सब चीज़ें इसके अंदर लिखेंगे। भाषा शैली, किस भाषा में कविता लिखी है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, अलंकृत भाषा है, बिंब प्रधान भाषा है, या किसी अन्य का भाषा का प्रयोग किया है तो आप वो भाषा शैली में लिखेंगे। और उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण है, रचनाएं जरूर लिखनी है। रचनाओं का आप अंतिम बिंदु बनाएंगे और इन चार बिंदुओं से होते हुए आप अपने परिचय को पूरा करेंगे। तो हमारा एक परिचय, फिर कविता, फिर हमारे प्रश्न उत्तर, और इसी के साथ जो हमारी कविता है वो खत्म होती है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आपको ये कविता समझ में आई होगी और आप घर पर पढ़ रहे होंगे और आप अपने जीवन में सच्चाई को अपनाने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ आज की क्लास यहाँ पर खत्म होती है। जुड़े रहिए padhlo india मंच के साथ। धन्यवाद।